नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
खबर हनुमानगढ़ से है, जहां भोमपुरा गांव में स्टेट हाईवे के किनारे लाखों की लागत से पानी निकासी के लिए बनाया जा रहा नाला निर्माण कार्य विभागीय अधिकारियों और ठेकेदार की लापरवाही के चलते भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है। आपको बता दें कि नाले के निर्माण में जंग लगे पुराने निम्न स्तर के सरिये और घटिया क्वालिटी की सीमेंट काम में ली जा रही है और निर्माणाधीन नाले का लेवल भी सही नहीं है। ठेकेदार ने अपनी मनमानी करते हुए सड़क के दोनों किनारों पर गहरे गड्ढे भी कर दिए हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि विभाग का ठेकेदार विभागीय अधिकारियों से मिली भगत कर नाला निर्माण में भारी भ्रष्टाचार को अंजाम दे रहा है। ऐसे में ग्रामीणों का कहना है कि अगर शीघ्र ही घटिया निर्माण को बंद नहीं किया गया तो लोगों को मजबूरन आंदोलन का सहारा लेना पड़ेगा।
आज सर बहुत दिन हो गया है यहाँ पे परेशानी हो रही है, पूरे गांव को परेशानी है। हम मतलब मतलब छोटी मोटी दुकान करके बैठे हैं, तो जो साधन आने आते हैं, पंचर वाले आते हैं, तो यहाँ पे रोकने के लिए कुछ व्यवस्था ही नहीं है, नहीं छत लगी हुई है। तो इस ठेकेदार को हमने बोल दिया, मतलब इंजीनियर को हमने बोल दिया, तो वो सुनाई नहीं कर रहे हैं, नहीं ये लोग छत लगा रहे हैं। तो हम आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं या मतलब ये प्रशासन से या ठेकेदारों से भी जल्दी से जल्दी ये काम किया जाए।
खबर हनुमानगढ़ से है, जहां जिला कलेक्टर नथमल डिडेल ने प्रशासन शहरों के संग अभियान के अंतर्गत जंक्शन स्थित अंबेडकर भवन में आयोजित शिविर का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान जिला कलेक्टर ने अंबेडकर भवन में प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए चल रहे निःशुल्क भोजन व रहने की व्यवस्था देखकर अंबेडकर नवयुवक संघ की प्रशंसा की। जिला कलेक्टर को अंबेडकर नवयुवक संघ की ओर से मोमेंटो और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा भेंट कर सम्मान किया गया। अंबेडकर नवयुवक संघ के जिला उपाध्यक्ष नारायण नायक ने बताया कि सभी परीक्षाओं के दौरान अंबेडकर नवयुवक संघ ने परीक्षार्थियों के लिए अंबेडकर भवन में रहने और खाने की निःशुल्क व्यवस्था की। जिला कलेक्टर ने व्यवस्थाएं देखकर खुशी जाहिर की। बारां के छिपा बड़ौद के वरिष्ठ नेता व कार्यकर्ताओं के नेतृत्व में Congress का एक सौ सैंतीसवां स्थापना दिवस प्रेम चौधरी की अध्यक्षता और पूर्व प्रधान कविता मीणा के नेतृत्व में मनाया गया। हरिनारायण मीणा ने बताया कि इस दौरान Congress के वरिष्ठ नेताओं ने Congress की नीति रीति और विचारधारा के बारे में कार्यकर्ताओं के बीच में अपने विचार रखे। साथ ही बारां जिले की जिला प्रमुख उर्मिला जैन भाया को चुने जाने पर कार्यकर्ताओं ने हर्ष जताया। टोंक जिले के देवली शहर में आज सुबह घना कोहरा छाया रहा। इस दौरान घने कोहरे के कारण जनजीवन प्रभावित रहा। कोहरा इतना घना था कि पास की वस्तुएं भी आसानी से दिखाई नहीं दे पा रही थी। इस दौरान Jaipur कोटा राजमार्ग पर घने कोहरे के कारण वाहन लाइट जलाकर धीमी रफ्तार से गुजरते दिखाई दिए। कोहरे के कारण शहर में लोगों की आवाजाही भी नगण्य रही। जैसलमेर की ग्राम पंचायत ओला में सिंचाई विभाग द्वारा तीन डैम और दो क्लस्टर के धौरे पंचायती राज विभाग द्वारा बनाए गए हैं। इनकी दूरी लगभग छह किलोमीटर है। इसके उपरांत भी M S Webcos limited company द्वारा तीन डैम चेक का निर्माण किया जा रहा है। सक्षम अधिकारी से स्वीकृति लिए बगैर मात्र सरपंच की अनुमति से ये कार्य किया जा रहा है। चेक डैम नंबर तीन के निर्माण से ओला में तीस से चालीस घरों का वर्षों पुराना आम रास्ता बाधित हो रहा है, जिससे गांव जाने का रास्ता पाँच किलोमीटर लंबा हो जाएगा। इसके निर्माण से जनधन की हानि होने की संभावना है। ऐसे में इस कार्य में उच्च स्तर पर जांच करवाने की मांग की जा रही है।
लगभग सौ बेरा कुआ है, वो ये डिब्बा बन जाएगा, उसके बाद पानी आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। इससे कलेक्टर साहब से निवेदन है कि ये डिप बंद करवाया जाए।
देखिए, ये हमारे नदी नाला है, इसमें केंद्र सरकार के दो तीन आदमी मिलकर के सरपंच की एन ओ सी पर दो करोड़ साठ लाख का बजट ले आए, जिन्होंने गांव वालों किसी को नहीं पूछा। आगे हमारे जैसलमेर ज़िले में दूसरा नंबर खड़ीन बहुत बड़ा बना हुआ है, जो कि पाँच छः किलोमीटर में बना हुआ है। जो इस नदी में से होकर के लोग, रास्ता भी नहीं है, इस नदी में होकर के आगे खेतों में जाते हैं। फिर भी इन डैम में कम से कम सौ कुएँ खुदे हुए हैं, इस नदी से रिचार्ज होते हैं। जो ये चेक डैम बनने के बाद में इस खड़ीन का पानी बिल्कुल रुक जाएगा।
प्रदेश भर में हुई मावठ के बाद शीतलहर का दौर जारी है। कोहरा होने से वाहनों के पहिए की रफ्तार कम हो गई है, लेकिन दूसरी ओर ये बारिश किसानों की फसलों के लिए वरदान साबित हो रही है। राष्ट्रीय राजमार्ग Jaipur कोटा पर वाहन चालकों को हेडलाइट का उपयोग करना पड़ रहा है। लोग सर्दी से बचने के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं। इस दौरान निवाई पीपलू विधानसभा क्षेत्र में शीतलहर के चलते टमाटर, बैंगन सहित अन्य फसलों को पाले ने अपनी चपेट में ले लिया है। चित्तौड़गढ़ में भादसोड़ा कस्बे के बाहर मेगा वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन किया गया। इस आयोजन में वैक्सीनेशन से वंचित लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए प्रेरित किया गया। इस मौके पर भादसोड़ा थाना अधिकारी सीताराम खोईवाल सहित कई गणमान्य लोग उपस्थित रहे।
क्या मेगा वैक्सीनेशन कैंप रखा है, उसमें हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने पुलिस प्रशासन को भी एक जिम्मेदारी दी है कि अभी तक जो लोग नहीं लगवा पा रहे थे किसी भी कारणवश, चाहे उनके पास समय नहीं हो, बीमार थे या कुछ और कारण रहा हो, उन्होंने काफ़ी मोटिवेट भी किए लोगों को, फिर भी नहीं लग पा रहे। तो अभी क्या माननीय मुख्यमंत्री जी का ये वो है कि हंड्रेड परसेंट टीकाकरण करना है। इसके लिए उन्होंने पुलिस पुलिस प्रशासन को साथ में लेके अपने आज Rajasthan में हर थाना चौकी हो गई, चाहे पुलिस थाना हो गया, वहाँ पे वैक्सीनेशन लगवाया है। वहाँ पे हमारा स्टाफ और हॉस्पिटल स्टाफ प्लस थाना स्टाफ प्लस अपने वहाँ के पंचायत लेवल के सब अधिकारीगण प्लस पटवारी विभाग सब जो भी हैं, उनको आज एक साथ इकट्ठा करके घर to house to house motivate भी कर रहे हैं और ऑन कॉल हमारे पास जो ड्यू लिस्ट आई है उनके द्वारा भी हम मोटिवेट करके यहाँ बुलवा रहे हैं।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Tpv News.